किसान भाइयों, धान की रोपाई का समय शुरू हो चुका है, अतः आप धान की रोपाई इस समय कर सकते हैं और इस कार्य को शीघ्र अतिशीघ्र आप निपटाएँ। खास करके अगर आपकी पौध 20 से 25 दिन पुरानी हो गई है और 4-5 पत्तियाँ उसमें निकल आई हैं तो आप इसकी रोपाई कर सकते हैं और ये रोपाई आप 20 जुलाई तक अवश्य निपटा लें। और जैसे हमारे संस्थान की किस्म है पूसा बासमती 1509, तो इसकी रोपाई आप 20 जुलाई के आसपास करें तो अच्छा रहेगा। धान की जब हम मुख्य खेत में रोपाई करते हैं तब हमें ध्यान रखना चाहिए कि पौधों की सही संख्या की रोपाई की जाए। इसके लिए हमें पंक्ति से पंक्ति की दूरी 20 सेंटीमीटर रखनी चाहिए और पौधे से पौधे की दूरी जो आपस की है वो 10 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। ध्यान रखें कि एक एक जगह पे जब आप पौधे लगाते हैं तो कम से कम दो पौधे आप ज़रूर लगाएं और जो गहराई है रोपाई की वो थोड़ी कम रखनी चाहिए। दो से तीन सेंटीमीटर गहराई पर हमें पौधों को रोपना चाहिए और उस समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा गहरी हमारी पौध की रोपाई ना हो जाए। अगर रोपाई गहरी होगी तो उसमें कल्ले कम बनते हैं और अगर इस प्रकार हम सही दूरी पर हम अपनी फसल को बोते हैं तो लगभग एक वर्ग मीटर क्षेत्रफल में लगभग 50 पौधे हमारे कम से कम आ जाने चाहिए। किसान भाइयों, रोपाई के समय हल्का सा पानी भी आपके खेत में होना चाहिए, लगभग दो से तीन सेंटीमीटर। और जैसे जैसे समय बीतता जाए, मान लीजिए 10 दिन पुरानी, 15 दिन पुरानी फसल हो गई है तो पानी की ये मात्रा थोड़ी आप बढ़ा भी सकते हैं। पाँच सेंटीमीटर के आसपास भी पानी की मात्रा रख सकते हैं। इससे जो हमारे खरपतवार हैं उनकी वृद्धि में कमी आती है।